तो आज की इस वीडियो में हम आपको पिक्सा टैप की मदद से इस तरह की फोटो एडिट करना सिखाएंगे अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना अपनी दोस्तों के साथ जरूर सेर करना और हागा इस चैनल पर नए हो आगे इसी वीडियो और देखना कि इस वीडियो को पुड़ा देखना इस वीडियो को सुरू करना से पहले आप छोटी सी रिक्वेस्ट है अगर अभी तक आप ने हमें इंस्सेज्टराम पे फॉलव फोटो को पिक साथिब के अंदर ओपिन कर लेना हुगा ठीक है watch Kate अदर आने इंदर आने के बाद सबसे फेले हम जाएंगे टूलस में यहाँ प्र तो तो simply आपको इस पर click कर देने है इस पर click करने के बाद आपको यहां से adjust पर click करना है यहाँ पर बहुत चारी आपको बढ़ा लेना है तो इसे में 27 गविसम दो करना है or से बाद यहां आपको लिखा होगा इरsmny आपको ए्रेज पर कलिक करना है और यह यहां से अपको सिंपल हैं जैसे कि यहां से हम अपने हेंड से एरेस कर रहे हैं आपको कुछ इस तरीके से इस कर लेना होगा तो कैच मैं यहां से पूरे hand से और face से जदी जदी से remove कर लेता हूँ तकि जदा आपका time waste ना हो सके तो कैच मैं वीडियो को थोड़ा सा fast कर दिया हूँ तो इस तरीके से आपको remove कर लेना है बहुत simple है आपको अपने hand से और face से लेक से हटा देना है बाकी सिर्फ background पर और अपने कपरों पर रहना चाहिए ठीक है और उसके बाद यहां से उपर आपको एक sign क्या mark मिलेगा इस पर आपको क्लिक कर देना है ठीक है इस पर क्लिक करने के बाद अब आप देख पारेवागा इसके हमारी फोटो में बहुत अची चमक आ चुकी है देख पारेवागा एक इतनी अची sign आ चुकी है हमारे background और हमा आद रखना तो इस तरह का इंडरेवेस मतलब बहुत सारा फिल्टर आपको देखने को मिलेगा आपको यहां से कलर एक राउंड सा सेथ मिलेगा और इसके बीच में प्लस का आईकॉन मिलेगा तो इस प्लस का इकॉन को अपनी फेस पे लागर सिंपली छोड़ देना है उसके बाद यह मैक्स ही हुँ जो आपको दिख रहे है इसे आपको थोड़ा सा बढ़ाना है मतलब इसे पूड़ा 80 नहीं करना है तो मैं इसे यहां 60 के आराउंड रख देता हूं तो यहां पे 59 मेंने कर दिया 60 सही है तो 60 के ही आराउंड आपको भी रखना है उसके बाद करना है ठीक है अब आपर आपको मड्स पर क्लिक करने के बाद अब देक परेंगे आमके आपके वाल इफेक्त पर चुके हैं और दूसरा जो पहले से था आपको इस तरह का color tone चाहिए तो ठीक है यहां से मेरे 200 कर दिया आप दीख पारे होगे गाइस कितनी अच्छी हमारी फोटो में एक मतलब बहुत अच्छा एक color retouching हो गया हमारी फोटो और सिंपली इसके रिप्लेश को आपको अच्छे से देख लेना है 200 मैं ने किया है तभी इस तरह का color हमको मिला है तो अगर आपको इस तरह का color चाहिए तो आपको 200 के आसपास रखना होगा 202 3D चलेगा या फिर 1098 97 भी चलेगा ठीक है और इसके पाद इरेज पर क्लिक करेंगे और सिंपली जो भी आपके फेस पर या फिर हेंड पर लेक्स पर कहीं पर इसका इफेक्ट आ जाए जो भी मतलब colorful लगने लगे सिंपली आपको इरेज कर देना है तो यहां पर कोई भी नहीं लग रहा है सिर्फ हैंट पर था तो हमने रिमूब कर दिया वहां से अब सिंपली साइन के मार्क पर आपको क्लिक कर देना है और यहां से मर्ज कर देना है देखिए यहां पर आपको एक मर्ज करने का option मिलता है इस पर click करके merge कर लेना है यहाँ पर जितना हो जाने के बाद आपको सबसे last में जाना है यहाँ पर आपको third last number पर मिलेगी saturation तो saturation पर click करना है और इसकी amount को लगबग यहाँ पर इतना रख देना है 80 के around तो saturation की amount इतना कर देने के बाद आपको eraser पर click करना है इरेजर पर क्लिक करने के बाद फिर से हम इरेज को स्इलेक्ट करेंगे और सेम वही प्रोस्डिस अपनाएंगे अपने face और hand से remove कर देंगे जैसे कि हमने पहले किया था तो इस तरीक से आपको अपने hand से और face से remove कर देना है यानि कि erase कर देना है दीखे एरेस कर देने के बाद आपकी फेस पहले जैसी हो जाएगी अभी रेड रेड कलर की दिख रही है ठीक है तो मैं यहां से जल्दी से एरेस कर लेता हूँगा इस बहुत सिंपल है फेस और हैंड से रिमूब कर लेने के बाद थोरा सा लिप पे जो है इसका कलर दे देना करेंगे तो यहां पर मैं कर देता हूँ क्लिक आप इसके अमाउट को अपने ही इसाब से देख लेना आपको कितना अच्छा लगता है इतना हो जाने के बाद अब यहां से ब्यूटी पर क्लिक करेंगे और अपने फेस को थोरा सा समूध करेंगे तो उसके लिए हम से पेंपल्स होंगी तो हाईड हो जाएगे ठीक है तो इस तरीके से आपको अपने पूरे प्रेस पे और हैंडust चला लेता हूं तो यहाँ से मैंने पूरे फ bị चला लिया और हैंड पे और जहां-जहां बापकी रहाँ मैं चला लेता हूं और इतना हो होता है finish अब आपको tools पर जाना है और अपने face को white करना है तो इसके लिए हम adjust पर क्लिक करेंगे फिर से adjust पर आने के बाद इस बार हम brightness को थोरा सा बढ़ा देंगे तो तो यहां पर मैंने brightness को 5 के round रख दिया, थोरा सा उपर करेंगे तो बढ़ जाएगी, नीचे करेंगे तो घर जाएगी, अब आपको यहां से situation पर क्लिक करना है और इसकी amount को कम कर देना है, तो situation मैंने minus 18 कर दिया और उसके बाद यहां simply eraser पर क्लिक करेंगे, यहां invert पर क्लिक कर अपको और simply इसे आपको आपको अपने face पे hand पे चला देना है, तो दिखिए जैसे जैसे हम यहां पे चला रहा है हमारी face यहां पे white होती जा रही है, तो अगर अपने face को white ना है, यानि गोड़ा करना है तो simply इस तर effectivement face पे और हैंड पे चला देना है क्योंकि हमारी face red red color की दिखीगी तो अच्छा ने लेगेगा हमारी photo में simply मैंने face पे और हैंड पे पूरे leg पे चला दिया तो गई जितना काम खत्म होता है हमारा face भी white हो चुका है, smooth भी हो चुका है background color भी change हो चुका है कपड़ों में भी sign आ चुका है अब आपको sign के mark पे click कर देना है sign sign image कर रहा है और यहाँ पे saturation को अपने हिसाब से देख लेना है कि कितना आपको face white चाहिए जितना चाहिए उतना आपको कम कर देना है अब यहाँ से sign वाले mark पे हम click कर देना है तो गैज यहाँ पे हमारी photo completely edit हो चुकी है अब आप देख वारों कितनी गजब की हमारी photo गैज यहाँ पे edit हो गई अब simply इस photo को हम save करेंगे save करने के लिए यहाँ draw पे click करना है आपको draw पे click करने के बाद उपर आपको draw लिखाएगा अब आपको वीडियो पसंद एक तो भाई के लिए एक लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लिजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके notification पेल यानि घंटे का आइकन दबा लिजिए फिलाल के लिए इतना ही love you all, take care, bye bye